हेलो दोस्तों, स्वागत है, मैं हूं फोटो डब्स और आ गया है एक और बिल्कुल नया वीडियो। तो गाइस आज हम बात करेंगे totally Pokemon black and white को लेकर और साथ ही साथ हम थोड़ा बहुत बात करेंगे पोकेमॉन मूवी 17 और पोकेमॉन मूवी 18 को लेकर। तो मैंने लास्ट वीडियो में कहा था, अगर आपने नहीं देखा तो फिर उस वीडियो को चेक कर लीजिएगा, लिंक ऊपर कार्ड में है। तो मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट का डबिंग खत्म हो चुका है और बहुत ही जल्दी वो टीवी पर आने वाला है। लेकिन हमें बस पता चला था कि पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट का सीजन 14 का डबिंग स्टूडियो में ही कंप्लीट हुआ है, लेकिन कब टीवी पर आ सकता है या फिर वैसा ही कुछ हमें अभी तक नहीं पता चला है। इसलिए आज हम थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे कि कब टीवी पर आ सकता है और साथ ही साथ हम पोकेमॉन मूवी 17 और 18 के बारे में भी एक खास इन्फो शेयर करने वाले हैं, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखो। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता देना चाहता हूं कि आज का वीडियो के स्पॉन्सर है TAXAAL। TAXAAL एक बहुत ही पॉपुलर और ट्रस्टेड मनी अर्निंग ऐप है और गाइस बाकी अर्निंग ऐप से इस ऐप को चलाना बहुत ही ज्यादा आसान है। यहाँ पर आप पैसों के जरिए प्रेडिक्शन लगा सकते हो और अगर आप प्रेडिक्शन में जीत गए तो फिर आपको वापस मिलेगा 9 गुना ज्यादा पैसा। और गाइस इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद ही आपको मिल जाएगा 20 रुपया, वो भी फ्री में। और इस पैसों की मदद से आप प्रेडिक्शन में भी हिस्सा ले पाओगे। बस एक बात याद रखना कि यहाँ पर मिनिमम रिडीम वैल्यू है 200 रुपया। और साथ ही साथ स्मार्ट अर्निंग करने के लिए आप लोग एक बार लास्ट विनिंग नंबर लिस्ट जरूर चेक कीजिएगा। तो इस ऐप को जरूर चेक कीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस आप लोगों को तो याद ही होगा कि लास्ट टाइम हमने जब वीडियो बनाया था तब हमने डिस्कस किया था कि पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट का डबिंग कंप्लीट हो चुका है और साथ ही साथ केतन कंवल सर ने कह दिया था कि पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट बहुत ही जल्दी टीवी पर आने वाला है, लेकिन एग्जैक्टली कब आएगा ये हमें अभी तक नहीं पता। आज हम उसी चीज को लेकर डिस्कस करेंगे। तो गाइस याद ही तो होगा कि लास्ट वीक हंगामा पर एक प्रोमो आया था पोकेमॉन का और हमने सोचा था कि पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट आने वाला है, लेकिन आया पोकेमॉन एडवांस चैलेंज। लेकिन पोकेमॉन सीजन 7 आने के बावजूद भी हमने ये डिस्कस किया था कि पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट आने का चांसेस कैसे ज्यादा बढ़ गया है। इसका रीजन ये है कि देखो पोकेमॉन एडवांस चैलेंज एक बहुत ही पुराना सीजन, लेकिन हंगामा वाले क्या कर रहे हैं, उसे प्रोमो के साथ टेलीकास्ट कर रहे हैं। मतलब देखो पोकेमॉन डायमंड एंड पर्ल का 3 नया नया सीजन जब आया था तब क्या एक बार भी प्रोमो आया था? नहीं ना। मतलब ऐसा हो ही सकता है कि पोकेमॉन का नया नया डबिंग नहीं आ रहा था, इसलिए शायद डिज्नी वालों ने फैसला लिया होगा कि हम लोग कोई एक पुराना सीजन को ही फिर से नए प्रोमो के साथ चैनल पर शुरू करें। और फिर शायद उनको पता चल गया होगा कि पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट का डबिंग कंप्लीट हो चुका है, तो फिर ऐसा हो ही सकता है कि वो लोग पोकेमॉन सीजन 7 को बीच में ही रोक दे और उसके बाद प्रोमो वगैरह दिखाकर पोकेमॉन सीजन 14 स्टार्ट कर दे। देखो ये मैं ना जानते हुए अंदाजा नहीं लगा रहा, बल्कि मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ इसलिए क्योंकि ऐसा हंगामा पर पास्ट में कई बार हो चुका है। आपको तो याद ही होगा कि जब सीजन 11, सीजन 12 और 13 हंगामा पर आया करता था हंगामा तब 10, 15 या फिर 20 एपिसोड दिखाने के बाद अचानक पोकेमॉन को या तो रोक देते थे या फिर उस सीजन को टेलीकास्ट रोकने के बाद सीजन 5, सीजन 1 ऐसे पुराने सीजन स्टार्ट कर देते थे, या फिर कभी कभार तो ऐसा भी हमें देखने को मिला था कि 1-2 हफ्ता रोकने के बाद उसका टाइम ही बदल जाता था। तो बस इसी वजह से पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट का आना बहुत ही ज्यादा कंफर्म्ड है और क्योंकि डबिंग कंप्लीट हो चुका है इसलिए बहुत ही जल्दी आ जाएगा। और पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट का जल्द से जल्द आने का एक और रीजन ये हो सकता है कि एक ही वक्त जाके डिज्नी नेटवर्क के हर एक चैनल बहुत सारे न्यू शो या फिर न्यू एपिसोड्स दिखाना स्टार्ट करते हैं। अब देखो डिज्नी में दो नया चीज आया है, उसके साथ साथ हंगामा में अगर किधर के न्यू एपिसोड्स को भी अगर हम काउंट करें तो फिर वो भी कुछ नया है, और मार्वल HQ में पोकेमॉन मूवी 16 भी नया है। तो उसके हिसाब से पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट क्या बेब्लेड वर्सेस टर्बो भी स्टार्ट हो सकता है। और अगर आप मार्वल HQ में पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट के आने के चांसेस के बारे में सोच रहे हो तो फिर मैं बताता हूँ कि पोकेमॉन सीजन 14 का मार्वल HQ पर आने का चांसेस और भी ज्यादा है। देखो मार्वल HQ पर पोकेमॉन सीजन 1 से लेकर पोकेमॉन सीजन 13 तक हमेशा रिपीट टेलीकास्ट होता रहता है, और पोकेमॉन सीजन 17 दिखाने का भी मेन मकसद ये है कि बार बार एक ही चीज दिखाने के बाद मार्वल HQ के पास कुछ भी नया नहीं था, इसलिए उन्होंने 6 साल बाद जाके पोकेमॉन XY फिर से दिखाया। और अगर फिर से उन्हें ऐसा लगे कि हमारे पास दिखाने लायक कुछ नया नहीं है तो फिर शायद वो लोग पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट भी स्टार्ट कर दे। और अगर सच में मार्वल HQ इस स्ट्रेटजी को फॉलो करता है तो फिर मान लीजिए कि हंगामा पर पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट आएगा, उसके बाद जाके रिपीट टेलीकास्ट होगा मार्वल HQ पर। बट एनीवे अब हम बात करेंगे पोकेमॉन मूवी 17 और पोकेमॉन मूवी 18 को लेकर। तो लास्ट टाइम जब पोकेमॉन का एक नया मूवी टीवी पर आया था वो वक्त था 2020 के नवंबर मंथ, और देखो उसके बाद जाके लगभग 6 महीना होने को आया है, लेकिन हमें अभी तक एक और नया मूवी देखने को नहीं मिला, जबकि पोकेमॉन मूवी 17 और पोकेमॉन मूवी 18 ऑलरेडी डब हो चुका है। तो फिर अब सवाल बचता है कि इतना दिन हो जाने के बाद अब पोकेमॉन मूवी 17 और 18 आएगा तो आएगा कब? तो क्योंकि आधा साल बीत चुका है इसलिए हम आसानी से कह सकते हैं कि पोकेमॉन मूवी 17 बहुत ही जल्दी आ जाएगा। तो फिर देखो guys, Pokemon black and white का सारा मूवीज यानी कि पोकेमॉन मूवी 14, 15 और 16 ये सब मूवीज का रिपीट टेलीकास्ट खत्म हो चुका है, यानी कि मार्वल HQ पर ये मूवीज आ चुका है। और साथ ही साथ पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट अगर स्टार्ट हो जाता है और स्पेशली अगर पोकेमॉन XY हंगामा पर रीटेलीकास्ट होता है तो फिर पोकेमॉन मूवी 17 आने का चांस और भी ज्यादा बढ़ जाता है। मतलब पोकेमॉन XY का ही तो मूवी है पोकेमॉन मूवी 17, है ना? तो इसके हिसाब से सब कुछ पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट के एयरिंग के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो फिर गाइस आप जाके आप बताइए कि पोकेमॉन मूवी 17 या फिर Pokemon black and white TV पर कब आएगा। अपना ओपिनियन कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो फिर वीडियो को लाइक ठोको, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबाना मत भूलना। ऐसे वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहना। तो मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ।